हेलो गाइज, इस वीडियो में हम जानेंगे Prakrutik Vastu Aur Manav Nirmit Vastu Kise Kahate Hain. तो वीडियो को ध्यान से देखिए, जो चीज़ दिक्कत लगेगा आप नीचे ज़रूर लिखिएगा।
आप सबको इजीली दिख भी रहा होगा प्राकृतिक वस्तु, जिसे इंग्लिश में कह सकते हैं नेचुरल ऑब्जेक्ट। ओके, यहाँ पर मैंने लिखा है कि वैसी वस्तु जिसको किसी ने नहीं बनाया उसे प्राकृतिक वस्तु कहते हैं। तो परिभाषा मैंने साफ-साफ लिखा है कि जिसको किसी ने नहीं बनाया। तो भाई साहब यहाँ पर जैसे में है जल, जल जिसे हम पानी भी कहते हैं, आप ही बताइए कि जल जिसे पानी कहते हैं क्या उसको किसी ने बनाया है? नहीं बनाया है। तो पानी क्या हो गया? पानी हमारा हो गया प्राकृतिक वस्तु। तो परिभाषा को याद रखिए, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा क्या कह रहा है कि जिसको किसी ने नहीं बनाया गाइस उसे कहते हैं प्राकृतिक वस्तु। यहाँ तक क्लियर रहा। उदाहरण में मैंने बहुत सारा लिख रखा है, हवा, मिट्टी, वन, पहाड़, नदी, समुद्र, झील, फूल, ये सभी के सभी क्या हैं? ये सब प्राकृतिक वस्तुएं ही हैं। ठीक है, इन सबको किसी ने नहीं बनाया है भाई, इसलिए हम इनको कह रहे हैं प्राकृतिक वस्तु। ठीक है, और आगे लिखा हुआ है ब्रह्मांड में उपस्थित सभी चीज़ें, ब्रह्मांड में जितने भी चीज़ें उपस्थित हैं वो सब के सब क्या हैं? वो प्राकृतिक वस्तुएं ही हैं। ठीक है, उसको किसी ने नहीं बनाया। जैसे मैंने कुछ लिख रखा है सूर्य, सूर्य हो गया, तारे, ग्रह, उपग्रह आदि चीज़ें, ये सभी के सभी चीज़ें जो हैं वो सब क्या हैं? ये सब चीज़ें जो आपको दिख रहे हैं ये सभी के सभी चीज़ें हमारे प्राकृतिक वस्तु हैं। ये प्राकृतिक वस्तु इसलिए हैं, ये सबको किसी ने नहीं बनाया। तो यार समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ पर हम सीखने वाले हैं manav nirmit vastu किसे कहते हैं। तो मैंने सिंपल भाषा में लिख दिया है कि जिन जिन चीज़ों को लोगों ने बनाया उसे manav nirmit vastu कहते हैं। तो आप परिभाषा देखकर आसानी से पता लगा सकते हैं कि manav nirmit vastu किसको कहते हैं। यहाँ पर देखिए आसानी से, जैसे में मैंने ले रखा है घर, तो घर जो होता है वो मानव ही बनाते हैं, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। तो घर हो गया, मोबाइल, कॉपी, किताब, कलम, गाड़ी, घड़ी इत्यादि, और भी बहुत सारे चीज़ें हैं जिसको मनुष्य ने बनाया है, लोगों ने बनाया है। तो जिन जिन चीज़ों को लोगों ने बनाया है उसे हम कहेंगे manav nirmit vastu. ठीक है, तो आशा करता हूँ कि यह भी चीज़ आपको आ गई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।